आखिरकार चांद इस ग्रह का उप ग्रह है और मजबूरी में इस ग्रह से बंद कर घूम रहा है और इसका महत्व क्या है? पूर्णिमा और अमावस्या को महत्व पूर्ण क्यों माना जाता है? शायद आप मेंसे कई लोगों को पता होगा कि मैं उमीद करता हूँ कि आप इसे अपने अनुभव की वज़े से नहीं जानते होंगे आपको पता होगा कि अगर कोई मानसिक तोर पर अस्थिर है तो पूर्णिमा और अमावस्या के दिन वो सामानिय से थोड़ा ज्यादा परिशान हो जाते हैं क्या आपको ये पता है आपके साथ ऐसा होता है जी आप बस मेरे साथ बैठिये कैमरा की चिंता मत कीजिए तो ये आपके साथ नहीं होता पर कुछ लोगों के साथ ऐसा होता है तो ऐसा नहीं है कि चांद पागल करता है बस ये ही है कि जब ये कुछ स्थितियों में होता है तब ये आप जैसे भी हैं उसे प्रबल बनाता है अगर आप प्रेममे हो तो और ज्यादा प्रेममे हो जाएंगे अगर आप खुश हैं, तो और ज्यादा खुश हो जाएंगे अगर आप आनंदित हैं, तो आप काफी ज्यादा आनंदित हो जाएंगे अगर आप थोड़े से पागल हैं, तो आप काफी ज्यादा पागल हो जाएंगे अगर आप ध्यान में हैं, तो आप काफी ज्यादा ध्यान में हो जाएंगे ये बस आपकी हर चीज को बढ़ा देता है तो हम इन दिनों को महत्वपूर्ण मानते हैं ताकि आप जागरुख होकर अपने अंदर सही तरह के गुण पैदा करें ताकि वो गुण बढ़ जाएं आज पूर्ण मा हैं, इस दिन लोग सुबह उठकर एक खास तरीके से रहते हैं आप अपने अंदर एक खास गुण पैदा करें ताकि शाम तक वो गुण बढ़ जाएं तो आप में जो भी गुण हैं आप उन्हें जागरुख होकर बना सकते हैं बजाए इसके कि आप अपने अंदर अचेतन रूप से होने वाले विसफोटों के शिकार हो जाएं तो चांद खुद आपको पागल या ध्यानमें नहीं बनाता ये बस आपके जो भी गुण हैं उन्हें बढ़ा देता है आप जानते हैं कि सागर भी पागल हो जाता है अगर आप अगर आप समुद्र तट पर तैर रहे हैं तो यह आपके लिए पागल पन है अगर आप एक बड़े जहाज के कपतान है तो ये आपके लिए वर्दान है लेकिन कुछ होता है पूरा समुद्र उपर उठने की कोशिश करता है जब सागर उपर उठ रहा हो तो ये स्थिती आपके भी उँचा उठने में सहायक हो सकती अगर आप में इसका इस्तिमाल करने की इच्छा है और इनसानी जीवन पर चांद का प्रभाव इससे कहीं ज्यादा है खुद के साथ कुछ भी करना हो तो ये जानना मददगार होता है कि चांद के सवस्ता में है क्योंकि ये सिस्टम में अलग-अलग तरह के गुण और उर्जाएं पैदा करता है अगर कोई जागरुख है तो उसका इस्तिमाल कर सकता है अंग्रेजी भाषा में चांद को लूनर कहते हैं अगर आप एक कदम आगे बढ़ाएं तो आप लूनर टिक बन जाएंगे तो आम तोर पर चांद का असर अतारकिक माना जाता है किसी भी अतारकिक चीज़ को आम तोर पर पश्चिम में पागलपन कहा गया है या उन्माद लेकिन यहां हमने हमेशा तर्क की सीमाएं देखी तर्क जीवन के भौत एक पहली को चलाने के लिए बहुत कारगर है अगर आप व्यापार करना चाहते हैं आप घर बनाना चाहते हैं आप दुनिया में सभी चीज़ें करना चाहते हैं तो आपको तारकिक होना होगा इसे करने का और कोई तरीका नहीं है हमारे साथ समस्या ये है कि बाहरी काम करने के लिए हम ईश्वर को बुलाते हैं भीतरी स्थिती को ठीक करने के लिए हम तर्क का साहरा लेते हैं दोनों ही चीजें हमारे लिए काम नहीं करती तो जब आज जीवन के भीतरी आयामू की हो और अगर आप तर्क की सीमाओं से बाहर कदम रखने के लिए तयार ना हो तो कभी भी कुछ नहीं होगा अगर मैं आपसे आंखे बंद करके कोई बहुत ही सरल चीज करने के लिए कहूं और आप यहां बैटकर हिसाब लगाएं ठीक है अगर मैं ऐसा करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा ये और वो तो आपके साथ कभी भी कुछ भी नहीं होगा अगर आपको किसी भी सुन्दर चीज का स्पर्षपाना है अगर आपको ध्यान का स्पर्षपाना है अगर आपको प्रेम का स्पर्षपाना है अगर आपको अनंद का स्पर्षपाना है तो आपको अतार के खोना होगा हर चीज तारकेक रूप से ठीक है लेकिन आपको चहरा लटका हुआ है क्योंकि आपकी हर चीज ठीक है आप ठीक हैं, लेकिन जीवन इस तरह से काम नहीं करता जब आप सुबह उठें, कल सुबह जब आप उठें तो बिस्तर में लेटे हुए, सौ प्रतिशत तारकिक रूप से सोचें अपने जीवन के सभी खुबसूरत पलों के बारे में मत सोचे किसी भी ऐसे अनुभव की ओर मत जाएं, जो आपके लिए महतोपूर्ण हो आकाश में उड़ने वाले पंचियों के बारे में मत सोचे सुर्योदै, बगीचे के फूल, आपके बच्चे का चहरा या जीवन का कोई प्रेम से भरा पल ऐसी किसी चीज के बारे में मत सोचे, बस तार के ग्रूप से सोचे अब आपको वाकई बिस्तर से उठना है, ये कोई छोटा काम नहीं है क्या ये छोटा काम है, ये कोई छोटा काम नहीं है, और फिर आपको टॉयलेट जाना है फिर आपको खाना है, भोजन करना है, भोजन, काम करना, भोजन और सो जाना कल सुबह फिर से यही चीज़ें अनुभव वाले पहलू को हटा दीजे अपने जीवन को सौ प्रतिशत तारकिक रूप से देख कर सोचे आपको वही चीज़ें अगले 30, 40 या 50 सालों तक करनी है और अगर आप योग करें, तो जीवन और लंबा हो जाता है और आगे बढ़ जाता है वही बक्वास, हर दिन, हर दिन, हर दिन बस तारकिक रूप से सोचिए, क्या ऐसा करने का कोई फाइदा है? क्या ये चीज़ करने लाइक है? करने लाइक है? नई, बहुत ज्यादा तरक वाले पल, आत्म हत्या के पल होते हैं और आप सभी इस तरह से आत्म हत्या करते आ रहे हैं लेकिन इन दिनों आप कोई भी चीज़ एक बार में नहीं करते आप हर चीज टुकडों में करते हैं आप आत्म हत्या भी टुकडों में कर रहे हैं मैं चाहता हूँ कि आप मुड़ कर देखें अगर आपको याद ना आए तो आप घर जाकर अपनी पुरानी तस्वीरें देखें कि जब आप पांच या छे साल के थे तो आपका चेहरा कैसा था ये ऐसा था और अब ये लंबा होता चला जा रहा है तो अगर आपको तरक से बाहर आना हो तो जब तक आप ये काम एक खास तरीके से ना करें तो ये ना समझी लगती क्यूंकि फिलहाल समझ के बारे में आपके विचार सिर्फ तर्ग से जुड़े हैं, है ना? लेकिन क्रिपया देखिए कि आपके जीवन के सबसे सुन्दर पल आपके साथ तब हुए जब आपने अपने तर्ग को थोड़ा सा दूर रख दिया था हाँ अपने प्रेम प्रसंग को तारकेक रूप से परक कर देखिए आपको लगेगा कि ये सबसे बेफकूफी भरी चीज है जो आपने की है वाकिए? हाँ या ना? हो सकता है ये आपके जीवन की सबसे सुन्दर चीज हो तो जीवन का तारकेक आया और आपके अस्तित्व के अनुभव से जुड़ी संभावना एक दूसरे से ठीक उल्टे है तो योग में हम आपको दो पहलूँ के रूप में देखते हैं सूर्य और चांद आपने प्रतीक देखा है आपने शब्द सुना है हट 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 योग ह मतलब सूर्य ह मतलब चांद तो ये दो आयाम है इसके कई प्रतीक हैं आपने देखा होगा कि शिव को आधे पुरोष और आधी नारी के रूप में दर्शाया जाता है ये सभी चीजें इसी ओर संकेत करती है कि आप में एक तार के कायाम है और एक कायाम उससे परे है अगर आप दोनों की खोज नहीं करते तो आप अधूरे इंसान होंगे या फिर आप आधे जीवन होंगे तो जब हम आध्यात्मिक प्रक्रिया या योग वगेरा की बात करते हैं तो हम यही देख रहे होते हैं कि संपूर्ण जीवन प्रक्रिया कैसे बने ना कि आधी जीवन प्रक्रिया बस शरीर जीवित है इतना काफी नहीं है आप में हर चीज प्रज्वालित होनी चाहिए तब ही आप देखेंगे कि चाहे कुछ हो रहा हो या ना हो रहा हो यहां रहना सार्थक है अगर आप यहां बैठें तो यहां बैठना सार्थक है अगर आप अपनी आँखे खोलें तो यह सार्थक है अगर आप अपनी आँखे बंद करें तब भी यह सार्थक है वरना जो भी हो यहां होना सार्थक नहीं है बस इसलिए क्योंकि आपका सिर्फ एक हिस्सा जीवित है बाकी का हिस्सा अभी जीवित होना बाकी है तो चांद आज पूर्णिमा है और बादलों ने उसे ढखा हुआ है पर चिंता मत कीजिए चाहे आप उसे देख पा रहे हूँ या ना देख पा रहे हूँ चांद का असर बिलकुल मौजूद है जैसे अमावस्या के दिन चांद का असर पूर्णिमा से कहीं ज्यादा होता है तो मुद्दा ये नहीं है कि आप किसी चीज़ का बोध पाते हैं या नहीं पाते, असर तो हर हाल में होता है। आप में एक तारक एक पहलू है, जो बहुत एक दुनिया को अच्छे से संभालने में आपकी मदद करता है। और तरक से परे एक आयाम है, जिसके बिना भीतरी आयामों तक कभी नहीं पहुंचा जा सकता। चांद उस तरक से परे के आयाम का प्रतीक है।